Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में प्रोटीन रिच ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। अगर आप डाइट प्लान कर रहे हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं, तो इस तरह से आप ब्रेकफास्ट करेंगे तो आपको बहुत ही हेल्प होगी। प्रोटीन हमारे बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और वेट लॉस के लिए हमें प्रोटीन खाना चाहिए। और इस तरह से नेचुरल प्रोटीन जो होता है वो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। मार्केट से लिया गया प्रोटीन से बेहतर है कि हम घर की चीज़ों से इसे बनाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ दालें ले ली हैं और उसे आठ से दस घंटे के लिए सोक करने रख दिया था। तो यहाँ पर मैंने सभी एक चौथाई कप लिया है। एक चौथाई कप राजमा, एक चौथाई कप चना दाल, एक चौथाई कप साबुत मोठ और एक चौथाई कप ब्लैक आई बीन, जो छोटी वाली आती है जिसे रोंगी भी कहते हैं या चवला कहते हैं। तो छोटे वाले चवला जो रेड कलर के आते हैं वो मैंने लिए हैं। तो इस तरह से मैंने चार चीज़ों को मिक्स किया है और सभी को मैंने आठ से दस घंटे के लिए सोक करने रख दिया था और उसे अब मैं पानी से निकाल देती हूँ। तो आठ से दस घंटे भिगोने के बाद मैंने इसे पानी से अलग कर लिया है और इस तरह से आप देख सकते हैं अच्छे से फूल गई है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप दालों का यूज़ करें उसे सोक करके यूज़ करेंगे तो उसमें से अच्छा प्रोटीन आपको मिलेगा। तो इस तरह से मैंने दालों को पानी में भिगोने के बाद एक बाउल में अलग निकाल लिया है और अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसे मैं ग्राइंडिंग जार में डालूंगी और उसके साथ ही मैं इसमें एक हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ग्राइंडिंग जार में थोड़ी सी दाल ऐड कर दी है और अब इसके अंदर मैं हरी मिर्च डाल दूंगी और अदरक का टुकड़ा डाल दूंगी। इस तरह से इसे ग्राइंड कर लूँगी और ग्राइंड करने के बाद इसके अंदर हम दही डालेंगे। तो आधा कप के करीब मैं इसमें दही डालूंगी। तो फ्रेंड्स, इसका हमें एक पेस्ट तैयार करना है और जो रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्च के साथ कुछ सूखे मसाले भी डाल दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर थोड़ा डाल दिया है, भुने जीरे का पाउडर एक चौथाई चम्मच और इसके साथ ही काली मिर्च और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। ये बहुत थोड़े से मसाले मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और अब इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। यहाँ पर आप एक चुटकी अजवाइन भी डाल सकते हैं जिससे कि डाइजेस्टिव होगा।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने इसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया और अब मैं पानी की जगह पर इसमें दही ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं पानी ऐड नहीं कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने आधा कटोरी दही इसके अंदर ऐड कर दिया और अब इसे ग्राइंड करके इसका फाइन पेस्ट रेडी कर लूँगी। और इसी तरह से जो बचे हुए दालें हैं उन्हें भी मैं अगले बैच में ग्राइंड कर लूँगी। तो इस तरह से एक पेस्ट हमें रेडी करना है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखें, इस रेसिपी के लिए हमें बढ़िया सा फाइन पेस्ट रेडी कर लेना है। और ये पेस्ट ना तो बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो इस तरह से पेस्ट बनकर रेडी है। और अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर जो इडली बनाने वाला पॉट होता है वो गैस पर रख दिया है और उसमें पानी डाल दिया है। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो भी बैटर हमने रेडी करके रखा है इसे अब हमें स्टीम करना है। तो फ्रेंड्स अब ये जो बैटर है उसमें मैंने इनो का एक पाउच डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे स्टीम कर लेंगे। तो स्टीम करने के लिए आप जिस भी तरीके से स्टीम करना चाहें, प्रेशर कुकर में भी आप इसे स्टीम कर सकते हैं। तो इनो को फटाफट से हम मिला देंगे और सारे बैटर को एक प्लेट में पोर कर देंगे और लगभग 15 से 20 मिनट में ये अच्छे से स्टीम होकर रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इडली वाला पॉट मैंने रख दिया था, इसमें अच्छे से पानी डाल दिया था। ये अच्छे से पानी जब बॉईल हो गया तब प्लेट को मैंने ऑयल से ग्रीस करके ये सारा बैटर इसमें पोर कर दिया और लगभग 20 मिनट तक हमें इसे स्टीम करना है। और 20 मिनट के बाद आप इसे ढक्कन खोलकर देखिए, अगर ये अच्छे से स्टीम हो गया है तो उसे चेक करने के लिए एक नाइफ़ की मदद से आप इसे चेक कर सकते हैं। नाइफ़ को हम इसके अंदर डालकर देखेंगे, अगर नाइफ़ पूरा सीधा सा निकल जाता है बिना चिपके तो समझिए कि ये बनकर रेडी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने 20 से 25 मिनट के बाद ढक्कन खोलकर देख लिया था और इसमें हम एक चाकू डालकर देखेंगे। तो अगर आप नाइफ़ इसमें डालकर देखते हैं और नाइफ़ पर कोई भी बैटर चिपकता नहीं है, इसका मतलब हमारा ये जो नाश्ता है वो बनकर रेडी है। आप देख सकते हैं ये नाइफ़ बिल्कुल सीधा सीधा बिना चिपके निकल गया है, इस पर कोई भी बैटर चिपका नहीं है, इसका मतलब ये रेडी है। और ऊपर से हल्के से हाथ लगाकर देखेंगे तो ड्राई सा लगेगा। अगर थोड़ा सा भी गीला लगता है तो उसे दोबारा से स्टीम कर लीजिए 2-3 मिनट के लिए और भी स्टीम कर लीजिए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये हमारा ब्रेकफास्ट बनकर रेडी है। अब इसी के ऊपर हम तड़का लगा देंगे। तो 2 चम्मच ऑयल में दो चुटकी हींग, आधा चम्मच राई, दस से पंद्रह कड़ी पत्ते को हमने इस तरह से तड़का लिया था और ये जो तड़का है वो हमने इसके ऊपर डाल दिया है। और अब जैसे ही ये ठंडा होगा तब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जब ठंडा होगा तब इसे पीसेस में कट करके हम सर्व करेंगे। तो आप इसे धनिया पुदीने की चटनी या नारियल की चटनी या टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये प्रोटीन रिच नाश्ता बहुत ही हेल्दी होता है। इस तरह से आज हमने जो दालों से ये ब्रेकफास्ट बनाकर तैयार किया है, बहुत ही टेस्टी होता है। अगर ये सारी दालें आप बच्चों को या घर के सदस्यों को वैसे ही खाने को देंगे तो वो नहीं खाएँगे, लेकिन ये अट्रैक्टिव नाश्ता, ये टेस्टी नाश्ता हर किसी को बहुत पसंद आएगा और इसी तरह से हम प्रोटीन रिच डाइट ले सकते हैं और वेट लॉस के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि प्रोटीन तो हमें खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये इस तरह से मैं इसके पीसेस कट कर रही हूँ और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। आप इसे सर्व करिए, गर्मा गर्म इसे सर्व करिए और इस नाश्ते की खासियत है कि इसे आप बना करके फ्रिज में रख सकते हैं और दो दिन तक इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप अगर एयर टाइट कंटेनर में इसे डाल कर रख देंगे तो दो दिन तक ख़राब नहीं होगा, फ्रिज में ये अच्छे से बना रहेगा। तो फ्रेंड्स, आप इसे टिफ़िन में बच्चों को दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं पीसेस कितने आसानी से कट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ट्राई करिए प्रोटीन रिच ब्रेकफास्ट और ये रेसिपी जब आप बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो ट्राई करिए रेसिपी और इसी तरह की और भी आसान रेसिपीज़ के साथ मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.